भगवान ने एक दिन अपनी पत्नी रुक्मिनी से बड़ा बिचित्र मजाग किया क्या मजाग किया उले रुक्मिनी जी भगवान को पंखा कर रही थी तो भगवान ने रुक्मिनी जी से कहा देवी एक बात बताओ क्या सोच करके आपने मेरा वरण किया आपको चाहने वाला सुषपाल था, बड़े बड़े राजा आपको चाहते थे, लेकिन आपने मुझे पत्र लिख करके बुलाया, क्या देखा आपने मेरे अंदर, मैं तो कहीं का राजा भी नहीं और मेरे कुल का भी निर्धार्ण नहीं, कोई कहता है नंद का बेटा है, कोई कहता है वसुदेव के बेटा है, आप परम सुन्दरी, मैं काला का लूटा, मेरे जैसे विक्तिका वरण क्यों किया? भगवान ने कहा कि देखो, मेरे इतने सत्रू, सत्रूों के भै से समुद्र में आकर, ज्वारी का पुरी बसा करके मैं रहता हूँ, और मुझे अपने सत्रूों के भै के कारण, मथुरा छोड़ करके भागना पड़ा, आज तक बड़े बड़े राजा भरी शभा में, मेरा आपमान करते हैं, कहते हैं, अरे ये क्रिष्ण वही तो है भगोडा, जो भाग गया था, क्रिष्ण का एक नाम ही पड़ गया भगोडा, कौन से क्रिष्ण का बले द्वारी का अधिस क्रिष्ण का, आज भी द्वारी का में जाओ, तो वहां क्या जय बोली जाती है, बले द्वारी का में यही जय बोली जाती है, रण छोर राय की जय, तो रण छोर राय का मतलब क् करके जो भाग गया युद्ध छोड़ करके जो भाग गया उस भगोडे की जय सीधा सीधा आर्थ तो यह ही भगवान ने कहा मेरे जैसे व्यक्तिका आपने वरण किया यह उचित नहीं किया लेकिन है देवी अभी भी कुछ बिगड़ा नहीं है अथात मनोन रूपम वई भजस्व छत्री अर्शभं देवी अगर आप चाहो तो आप अपने मन के अनकूल किसी छत्री को पसंद कर लो और उसके साथ चली जाओ मुझे कोई दुख नहीं होगा और मेरी कोई इच्छा भी आप में नहीं है आप चाहो तो अपने मन के अनकूल किसी छत्री का वरण कर लो जिसके साथ आपको सुख हो इस लोक में भी और परलोक में भी आपको सुख हो इस प्रकार जब भगवान ने रुक्मनी जी से कहा, तो रुक्मणी जी जो हाथ में पंखा ले करके व्यजन कर रही थी, वो पंखा हाथ से छूट गया, रुक्मणी जी तो मूर्चित होकर के गिर पड़ी, कि भगवान द्वारी का अधिश मेरा त्याग कर रहे, मैं कहा जाओं और जब रुक्मणी जी गिरी तो भगवान उचल करके दोड़ पड़े और गिर्ती हुई रुक्मनी को तुरंत अपने हाथों से समाल लिया उस समय रुक्मनी जी के केश खुल गए बाल में जूड़ा बना करके रखा था रुक्मनी जी ने जूड़ा खुल गया और वो बाल रुक्मनी के केश प्रतवी का आसपरश करने लगे तो भगवान ने देखा एक सवभाग गिवती इस्त्री के केश खुले हो तो ये अमंगल सूचक होता है सवभाग गिवती इस तरी का केश खुला नहीं रहना चाहिए गुथे हुए होने चाहिए बधे हुए होने चाहिए खुल जाए तो तुरंट उसे गूथ लेना चाहिए रुक्मणी के केश जब खुल गए तो भगवान ने चतुर भुज रूप धारण कर लिया उसी समय दो भुजाओं से भगवान ने रुक्मणी को समाला और दो भुजाओं से भगवान ने रुक्मणी के केश को बाधा केशान समुहियतत वक्त्रम प्रामरिजत पद्म पानिना इसलिए सवभाग गिवती इस्त्री को कभी अपने केशों को खुला नहीं रखना चाओ ये उपदेश है सवभाग गिवती रुकमिनी के केश खुलें ये तो अमंगल है इसलिए भगवान ने दो अपनी भुजाएं प्रगट कर दी ततकाल और उन भुजाओं से क्योंकि दो हाथों से तो रुकमिनी को समा ले थे तो बाल कैसे बटोर करके बांधते तो भगवान ने दो भुजाओं को और प्रगट कर दिया और अपनी उन दोनों भुजाओं से रुकमिनी के केश का ग्रंथन किया रुकमिनी जी को जब हो साया तो रुक्मणी जी ने कहा प्रभो आप मेरा त्याग करना चाहते हैं भगवान ने कहा नहीं नहीं देवी मैं तो मनो विनोध कर रहा था कि ऐसा कहने पर आप नाराज हो जाओगी मुझसे लडाई करोगी क्रोध में मुझे कुछ कहोगी तो मैं देखूंगा कि मेरी रुक्मणी का मुकमंडल कैसा लगता क्रोध में मेरी रुक्मणी कैसी लगती है यह देखने के लिए मैंने ऐसा का क्योंकि रुक्मणी जी ने कभी क्रोध किया ही नहीं कभी भगवान से कोई असंतोस नहीं रुक्मणी जी को इसलिए रुक्मणी जी के भामिनी रूप को पुरोधवती नाईका के रूप को भगवान ने कभी देखा ही नहीं इसलिए भगवान ने ऐसी मजाग की लेकिन रुक्मणी तो रोने लगी भगवान ने कहा देवी मैं आपका परित्याग नहीं कर सकता ये सम्मनो विनोद भगवान के ग्रिहस्त जीवन का अंग है और इस प्रसंग में भगवान ने कहा भी ग्रिहस्त जीवन का ये सुख है अयम ही परमो लाभो ग्रिहस उग्रिह में धिनाम यन नरमाईर नियते आमह पती-पत्नी में कभी-कभी कुछ खट-पट होनी भी चाहिए अयम ही परमो लाभो भगवान कहते हैं क्यों बहुत आयसा होने से प्रेम असनेह नूतन और नवीन हो जाता है और फिर उस प्रेम में नई उर्जा उत्पन हो जाती है ये सब कह करके भगवान ने ग्रिहस्त धर्म का महत्त बताया